मित्र नमस्कार, मैं हूं आचार्य रामकृष्ण शास्त्री और इससे पहले भी मैंने कई प्रकार की वीडियो आपको अपलोड ज़रूर किया है और मेरे मोबाइल के माध्यम से बहुत सारे मैसेज मुझे प्राप्त है कि हमें मार्च, अप्रैल, मई और जून में, जुलाई में हमें किस प्रकार से आगे बढ़ना चाहिए अथवा हमें संतान प्राप्ति के लिए कौन सा महीना सबसे उपयुक्त माना जाएगा और कौन से महीने में हमें संतान प्लानिंग करने से हमारे बच्चे का भाग्य, बच्चे का स्वास्थ्य, सौभाग्य संस्कार, ये सभी चीज़ किस महीने में संतान प्लानिंग करने से अच्छा होगा, ये मैसेज मुझे बहुत सारे हमारे यूट्यूबर जो मित्र हैं उनके माध्यम से भी और बहुत सारे जो आप लोग जैसे व्यूवर्स हैं इन्होंने भी अभी मुझे जो है मैसेज किया है। तो अभी काफ़ी समय से कार्य में व्यस्तता होने के कारण मैं वीडियो निरंतर अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ और आगे कोशिश करूँगा कि वीडियो जो है वो निरंतर मैं अपलोड करूँगा। तो विशेषकर संतान प्राप्ति करने के लिए विशेषकर क्या देखा जाता है कि संतान प्राप्ति में जो भी कामना हो हमारा, जैसा कि पुत्र प्राप्ति चाहते हैं, पुत्री प्राप्ति चाहते हैं, अथवा आ, संतान जो प्राप्त होने के बाद वो ज्ञानवान हो और भाग्य में प्रबल हो, विद्या बुद्धि यश कीर्ति में परिपूर्ण हो, तो ये सभी चीज़ को पूर्ण करने के लिए तो हमें, क्योंकि अगर आप जून और जुलाई में अगर प्लानिंग करते हैं अगर आप लोगों, तो जून और जुलाई में प्लानिंग करने वाले बच्चे का जो जन्म होगा वो मार्च अप्रैल अथवा फर्स्ट वीक मई तक जाकर उनका जन्म होगा। तो मार्च अप्रैल सॉरी अप्रैल मई में जो है सूर्य का जो अस्तित्व होता है वो पूर्ण होता है, उच्च के साथ में मित्र ग्रह के साथ में स्थित रहता है। इसलिए जून और जुलाई में अगर संतान की प्लानिंग अगर आप लोग करना चाह रहे हैं, अगर संतान की प्लानिंग के लिए आगे बढ़ना चाह रहे हैं, तो मेरा मानना आप लोगों के लिए है कि जून और जुलाई में अगर आप लोग आगे बढ़ते हैं अथवा मई में भी यदा कदा अगर आप बढ़ना चाहते हैं तो मई में भी मित्र ग्रह में आकर सूर्य विद्यमान होगा, क्योंकि सूर्य ग्रहों का राजा माना जाता है। तो जिनके भी कुंडली के अंदर सूर्य ग्रहों का राजा अगर अच्छे स्थिति पर जाकर विद्यमान होगा, अच्छे गुणवान होकर विद्यमान होगा, तो आपका बच्चे का चरित्र निर्माण में विद्या बुद्धि यश कृति वृद्धि करने के लिए लगायत अन्य अन्य चीज़ों में आपको जो है लाभ प्राप्त होगा और जो आप प्रयत्न कर रहे हैं वो प्रयत्न भी सहज तरीके से सफल होगा। इसलिए आप लोग को प्लानिंग करने के लिए यही महीना विशेष उत्तम महीना है, तो आप लोगों को ध्यान रहे इसी महीने में आप लोग आगे बढ़ेंगे और संतान में मनवांछित संतान प्राप्त करने के लिए आपने यूट्यूब में वीडियो भी देखे होंगे आपने, और नहीं देखा है तो आप जाकर देखेंगे।
और साथ में वीडियो कैसा लगा और उसके अलावा आपके मन में क्या जिज्ञासा है और किस समस्या से आप जूझ रहे हैं, किस समस्या से आप लड़ रहे हो, ये सभी समस्याएं आप निसंकोच होकर आप हमें लिख सकते हैं अथवा जो संपर्क सूत्र हमारा है यूट्यूब के माध्यम से भी आप ले सकते हैं। और double eight double nine double zero double seven और फाइव जीरो हमारा संपर्क सूत्र है। इसमें हमारा जो निश्चित किया गया है संस्था द्वारा वो परामर्श शुल्क पे करके आप हमें निश्चित फ़ोन कर सकते हैं। हरिओम।